आपने अपने किसी रिश्तेदार, दोस्त, परिवार के सदस्य या किसी अजनबी को पैसे दिए और वो अब आपके पैसे वापस नहीं कर रहा है, तो क्या आप उसके खिलाफ में एफआईआर यानी फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट पुलिस थाने में दर्ज करा सकते हैं, कर सकते हैं और कर सकते हैं तो कैसे और किन धाराओं के अंतर्गत? इस पर्टिकुलर वीडियो में हम इसी तथ्य को जानने की कोशिश करेंगे, इस बात को समझने की कोशिश करेंगे आखिर कैसे। तो बने रहें अंत तक, जिससे आपको पूरी जो जानकारी है वो मिले। आपने शुरुआत की है अशोक पांडे के साथ Legal Advice में। आसान शब्दों में हम कानून को समझेंगे। तो अगर अक्सर ऐसा होता है हमने किसी से पैसे ले लिए, किसी को पैसे दे दिए, अब वो पैसे वापस नहीं कर रहा, तो क्या हमारे खिलाफ में या हम उसके खिलाफ में कोई शिकायत दर्ज करा सकते हैं? करा सकते हैं तो कैसे और किन धाराओं पे? इसके लिए इस बात को समझना ज़रूरी है कि आखिर ये है क्या, ये क्या बला है, आखिर क्या प्रॉब्लम है इससे। कानून ऐसा कहता है, ऐसा समझता है। मान लीजिए मुझे मजबूरी थी, मुझे ज़रूरत थी, आवश्यकता थी, उस समय मैंने आपसे एक लाख रुपए ले लिए, आपने मदद करने के उद्देश्य से मुझे एक लाख रुपए दे दिए, लेकिन बदमाशी तो ज़रा मेरे देखिए, अब मैं आपके पैसे वापस नहीं कर रहा हूँ, अब आप क्या करेंगे? अगर उस करी गई मदद के चक्कर में मैं आपके पैसे वापस नहीं कर रहा हूं, उस कंडीशन पर आप 406 इंडियन पीनल कोड और 420, बार बार आपने सुना होगा ना, 420 कर दी, 420 कर दी, इसका मतलब ही होता है ये सेक्शन है, ये धारा है आईपीसी की, सेक्शन 420, 406, इसके अंतर्गत आप मेरी शिकायत जो है, कंप्लेंट जो है या एफआईआर है, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, वो पुलिस थाने में दर्ज करा सकते हैं। अब पुलिस दो ही चीज़ें करेगी, या कि एफआईआर दर्ज करने के पहले मुझे बुलाएगी, कहेगी भाई आप इनके एक लाख रुपए दे रहे हो या नहीं दे रहे हो, और अगर आपने लिए पैसे आपको देने पड़ेंगे, नहीं दोगे हम आपके खिलाफ में एफआईआर दर्ज कर देंगे, फिर आप जानो कोर्ट जाने, आपको चक्कर और धक्के और परेशानियां सब खाने पड़ेंगे, प्लस जो लीगल तकलीफ या आपको पनिशमेंट होगा वो अलग। अब इस कंडीशन पर मैं पैसे वापस कर दूंगा, चाहे मैं डर के करूं या कुछ। आप ऐसा इस वजह से करेंगे कि एक तो आपने मेरी मदद करी थी उस समय पे जब मुझे मजबूरी थी, परेशानी थी, और जब मेरी मजबूरी के समय आपने मदद की और उसके बावजूद मैं आपके पैसे वापस नहीं करूं, तो ये आपके लिए एक मेंटल क्रूएलिटी भी है। तो इस वजह से आईपीसी में, इंडियन पीनल कोड में किसी के साथ धोखाधड़ी ना हो, किसी के साथ में चीटिंग ना हो, किसी के साथ में फ्रॉड ना हो, इस वजह से ये धाराएं, ये सेक्शन बनाए गए और ये सेक्शन काफ़ी कारगर होते हैं। जब कभी भी कमिटमेंट होता है, उस कमिटमेंट को तोड़ा जाए तो वहाँ पर 420 अट्रैक्ट कर जाती है। जब कभी भी किसी को धोखा देने के उद्देश्य से चीटिंग, मतलब इंटेंशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्या मेरा इंटेंशन था? जी हाँ था, मैंने आपसे लिए, मजबूरी में लिए, लेकिन अब नहीं दे रहा हूँ। क्यों नहीं दे रहा हूँ? इस वजह से नहीं क्योंकि मेरे पास पैसे नहीं है। पैसे नहीं भी हैं तो भी आपकी जवाबदारी बनती है कि अगर आपने लिए हैं तो आप दें। इस वजह से आपकी एफआईआर दर्ज हो सकती है, या आप अगर इस पर्टिकुलर केस में मेरे खिलाफ अगर एफआईआर दर्ज करना चाहते थे तो बेशक आप मेरे खिलाफ में एफआईआर दर्ज करा सकते थे। और ये एक आसान विकल्प भी होता है अपने पैसों को वसूलने का।
इसके साथ हमेशा मैं ये कहता हूँ कि आप जब कभी भी किसी व्यक्ति को पैसे दें, कैश पैसे ना दें। आप किसी आईटी, किसी इंफॉर्मेशन जो अपना इनकम टैक्स की प्रॉब्लम है, कहीं नहीं फंसेंगे आप। आप बेवजह का ये मत सोचो कि आप अपना ब्लैक का वाइट कर लोगे या वाइट का ब्लैक करोगे या ये सारी चीज़ें। सिंपल बात ये है कि आपके पास सबूत तो होने चाहिए। आपने कब किस व्यक्ति को कैसे किस माध्यम से पैसे दिए थे और कितने दिए थे, इसका सबूत तो होना चाहिए। तो सबूत के तौर पर ऑनलाइन आप ट्रांसफ़र करें, जो अपने आप में एक बहुत बड़ा सबूत है कि आपने पैसे दिए थे और उसे कोई भी नकार नहीं सकता। इस वजह से हमेशा आप कोशिश करें कि पैसे देते समय ऑनलाइन पैसे ट्रांसफ़र करें, जिससे आपको रिसीविंग एक्नॉलेजमेंट या डिटेल्स हो। कोई व्यक्ति आपके पैसे नहीं दे रहा, आप एफआईआर करा सकते हैं 42406 आईपीसी के अंतर्गत, और एक लीगल नोटिस भेज करके भी आप अपने पैसों की रिकवरी कर सकते हैं।